Hello, good morning and welcome to my channel Knowledge Kettle once again. हम लोगों की सीरीज़ चल रही है और सीरीज़ चल रही है क्रिटिकल reasoning यानी कि लॉजिकल reasoning के इन्फ्रेंस पार्ट की। हमने पिछले दो एपिसोड जो बीत चुके हैं उसमें पहले बात की थी उसके इंट्रोडक्शन पार्ट की, इंट्रोडक्टरी पार्ट की, जिसमें हमने बात की थी कि किस तरीके से ऑप्शंस आते हैं, किसको हम प्रोबेबली ट्रू बोलते हैं, किसको प्रोबेबली फॉल्स बोलते हैं। उसके तुरंत जो दूसरा मैंने एपिसोड डाला था उसमें मैंने एक क्वेश्चन से आपको ये बात समझाने की कोशिश की थी जो ग्लोबल वार्मिंग पे था। तो उसमें हमने देखे थे क्या प्रोबेबली ट्रू होते हैं, क्या प्रोबेबली फॉल्स होते हैं। और आज हम बात करने वाले हैं उन क्वेश्चंस की जो नए तरीके से आ रहे हैं स्टूडेंट्स के पास और बच्चे समझ नहीं पाते हैं कि वो क्वेश्चन आया किससे है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। और ध्यान दीजिए, ये जो क्वेश्चन आपको बोर्ड पर दिखाई दे रहा है ये एग्जाम में लास्ट ईयर पूछे गए क्वेश्चनों में से ही हैं। तो ये सेशन हम रखेंगे बहुत शॉर्ट, लेकिन इसमें आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखिए पहला स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, if you want to work for the Narendra Modi government, here is a chance for you as the centre is now asking for resumes from citizens who can work in various positions across central ministries. पहले इसको आराम से पढ़ लीजिए स्टेटमेंट को, क्योंकि स्टेटमेंट अगर आपने ठीक से नहीं पढ़ा तो आप आंसर नहीं दे पाएंगे। ये नए तरीके के क्वेश्चंस हैं जो exams में पूछे जा रहे हैं। तो कोई बड़ा पैराग्राफ नहीं दे रहे हैं, कोई प्रोबेबली ट्रू प्रोबेबली फॉल्स का कोई सेंस नहीं है, बस सीधा बोल दिया जाता है कि आप क्या इन्फ्रेंस निकालते हैं। इसमें भी कुछ ऐसा ही पूछा है, which of the following can be inferred from the given information, है ना। तो देखिए पहले तो बात करते हैं कि ये तीन लाइन में जो ऊपर दिया गया स्टेटमेंट ये है क्या। बोल रहा है यदि आप नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट यानी कि सरकार में, श्री नरेंद्र मोदी की सरकार में अगर आप काम करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके लिए है एक मौका। क्यों? क्योंकि केंद्र सरकार ने अभी-अभी क्या किया है, सिटीज़न जो कि नागरिक हैं उनसे रिज्यूम यानी कि सीवीज मांगे हैं उन लोगों से जो भी इच्छुक है किसके वेरियस पोजीशंस में काम करने का इच्छुक है। सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि सेंट्रल मिनिस्ट्री, केंद्र सरकार में अलग-अलग पदों पर जो ये, अ, निकले हैं, ये मौके जो इन लोगों के लिए मौके निकले हैं सिटीजन्स के लिए, अलग-अलग पदों पर विज्ञप्ति या जो भी निकला होगा जिसमें वैकेंसीज निकली हैं उनके लिए सीवीज मांगे हैं। किसके मांगे हैं? सिटीजन्स के, यानी कि कोई भी उसमें अप्लाई कर सकता है।
तो सबसे पहले अगर आपके पास, अगर आप करना चाहते हैं तो आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है, एक चांस है कि आप नरेंद्र मोदी सरकार के साथ मिलकर काम कीजिए और वो काम आप उनके विभाग में कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ वेरियस पोस्ट्स हैं जिनके लिए रिज्यूमे मांगे गए हैं। तो ये है ऊपर की स्टेटमेंट की पूरी बात। अब वो बोलता है कि which of the following can be inferred from the given information, जो ऊपर दी गई जानकारी है उसके आधार पर अगर हम आपसे पूछें तो आप कौन सा इन्फ्रेंस निकालेंगे, कौन सी चीज़ है जो इस पूरे पैराग्राफ को, इस पूरी तीन लाइन को पढ़ने के बाद आपको समझ में आ रही है कि भाई इसका ये सार निकल रहा है। फर्स्ट क्या है, aspirants desire of getting government jobs will be fulfilled. यानी कि पहले में बोल रहा है वो अभ्यर्थी, वो, अ, एस्पिरेंट्स जो कि डिज़ायर है, जिनको डिज़ायर है गवर्नमेंट जॉब पाने की, यानी कि जिनको लालसा है एक तरह से गवर्नमेंट जॉब यानी सरकारी विभाग में जॉब पाने की, अ, तो वो फुलफिल हो जाएगी। यानी कि उनकी ये आशा जो वो करते हैं कि हाँ भाई हमारी डिज़ायर है उसको पूरी क-, कर देंगे। तो क्या पहला सही होना चाहिए, इन्फ्रेंस है क्या है पहला। दूसरा भी देख लेते हैं, several unemployed people will get opportunity to work in government offices. यानी कि बहुत से अनएम्प्लॉयड पीपल हैं, बहुत से बेरोज़गार लोग हैं जिनको एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी, जिनको एक चांस मिलेगा, एक मौका मिलेगा कि वो गवर्नमेंट ऑफिसेज में काम कर सकें, यानी कि सरकारी विभागों में, सरकारी जो कार्यालय हैं उनमें उनको एक मौका मिलेगा कि वो काम कर सकें। तो अब बताइए इन दोनों में से कौन सा आपका इन्फ्रेंस हो सकता है। ध्यान दें, कई बार जो इन्फ्रेंस होता है वो ऊपर पढ़ के नहीं पता चलता, लेकिन ऑप्शन से भी आप एलिमिनेट करके आराम से आंसर तक पहुँच सकते हैं। तो ज़रा दिमाग लगाइए, आप खुद अपने दिमाग पर इसका आंसर सोच लीजिएगा कि क्या आंसर हो सकता है, ए, बी या दोनों, या दोनों में से कोई नहीं, कौन सा इन्फ्रेंस हो सकता है। मैं आपको बताती हूँ आंसर। आंसर है ऑप्शन नंबर टू, यानी कि ओनली बी। यानी कि अगर आपको इन्फ्रेंस की बात की जाए कि क्या इन्फ्रेंस आप निकाल सकते हैं, वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सेकंड विकल्प। ऐसा क्यों, ओनली बी क्यों? क्योंकि देखिए सबसे पहले वाले में बोला है aspirants desire of getting government jobs will be fulfilled, यानी कि आपने जो पैराग्राफ ऊपर पढ़ा है उसमें ये तो कंफर्म है कि चांस मिल रहा है उन, अ, बेरोज़गारों को या जो लोग करना चाहते हैं काम, चांस तो मिल रहा है, लेकिन इसकी कोई भी गारंटी नहीं कि एस्पिरेंट्स जो गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं उनकी ये डिज़ायर फुलफिल ही होगी। यानी कि जितने लोग अप्लाई कर रहे हैं सभी को जॉब मिल जाएगी, ऐसी तो कोई गारंटी नहीं है ना। एक मौका ज़रूर आया है जिस पे आप अप्लाई करेंगे और अगर आप उस काबिल हैं तो आपको जॉब मिल जाएगी, बट इसमें ये नहीं कह सकते कि आपकी जो डिज़ायर्स हैं वो फुलफ़िल होंगी होंगी गवर्नमेंट जॉब पाने की। तो इसलिए पहला इन्फ्रेंस नहीं हो सकता, ध्यान रखिएगा।
दूसरा बिल्कुल सही है। दूसरा इसलिए सही है क्योंकि जो बहुत से बेरोज़गार हैं will get opportunity. ध्यान दें बेटा, अपॉर्चुनिटी लिखा है, कोई ऐसा वादा नहीं किया है कि आपको मिल ही जाएगी। आप भी देखते होंगे, आपने बैंक के exams के लिए, ssc के फॉर्म के लिए, यूपी पुलिस के फॉर्म के लिए, आपके किसी भी एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया हो तो ज़रूरी नहीं कि आपको वो मिल जाए। आप मेहनत कर सकते हैं, उसके बाद रिजल्ट देखते हैं कि आपने कितनी मेहनत करी, आपको जॉब मिली या नहीं मिली, डिपेंड करता है वैकेंसीज कितनी थी, और भी बहुत सारी छोटी-छोटी बातें हैं जिनका रखना पड़ता है ध्यान। तो ये अपॉर्चुनिटी ज़रूर है गवर्नमेंट ऑफिस में काम करने की, एक अनएम्प्लॉयड व्यक्ति की, सेवरल बहुत से अनएम्प्लॉयड, अ, लोगों की एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है उन्हें काम करने की। ये बात हम ऊपर से जो स्टेटमेंट है उससे हम निकाल सकते हैं, इन्फ्रेंस यही है। तो आंसर क्या होगा, ओनली बी। ठीक, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the role of money lenders has reduced but they still continue to play a prominent role in the system. अब यहाँ पर मनी लैंडर्स, मनी लैंडर्स एक तरह के साहूकार की बात हो रही है। मनी लैंडर्स सिर्फ ऐसा नहीं कि कोई व्यक्ति किसी को पैसे दे रहा है उधार, यानी जब हम किसी को पैसा देते हैं किसी ब्याज दर पे तो मनी लैंडर्स कहलाते हैं वो लोग। तो वो एक इंस्टीट्यूट भी हो सकता है, कोई बैंक भी हो सकता है, कोई कंपनी भी हो सकती है और कोई व्यक्ति भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो मनी लैंडर्स हैं उनका जो कह रहा है रोल, उनकी जो, आ, उन, उनका जो रोल है वो कहीं ना कहीं कम हो रहा है, वो कह रहा है। बट लेकिन फिर भी उनका जो रोल है, उनका जो ये रोल है प्रोमिनेंट रोल है सिस्टम में या सोसाइटी में आप बोल सकते हो, पूरी सोसाइटी में एक प्रोमिनेंट रोल निभाते हैं ये साहूकार। आपने देखा होगा कई लोगों को पैसे की आवश्यकता पड़ती है, वो लोग पैसे किसी से लेंड, कोई लेंड करता है उन्हें पैसे, वो उधार लेते हैं, फिर किसी ब्याज दर पे उन वो वापस करते हैं। तो कई लोगों की, अ, कई जो, अ, प्रॉब्लम्स होती हैं इससे सॉल्व हो जाती हैं, भले ही उनको पैसा देना पड़े उसके ऊपर ब्याज लगाकर, लेकिन कई लोगों के बहुत काम आ जाते हैं ये पैसे। अचानक ज़रूरत पड़ती है तो उनको, अ, एक तरह से सहारा हो जाता है, आप बोल सकते हैं। और इसी तरीके से हमारी बैंकिंग कंपनीज भी यहाँ पर काम करती हैं कि हम लोग अपना पैसा वहाँ देते हैं, हमें पैसे की ज़रूरत पड़ती है, चाहे फिर वो मकान लगाने के लिए हो, गाड़ी के लिए हो या education के लिए हो, हम वहाँ से लोन लेते हैं और वो भी हमें क्या करते हैं, पैसा लेंड कर रहे हैं और हम उसके बदले वो पैसा तो देंगे ही और साथ ही साथ उन्हें एक ब्याज दर जो उन्होंने निर्धारित की है वो हम उन्हें देते हैं और हमारे काफ़ी काम ऐसे होते हैं। तो ये एक सदियों से चला आ रहा है। तो they continue to charge high rates of interest. तो वो कह रहे हैं कि वो कंटिन्यू कर रहे हैं क्या, हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा रहे हैं, which in turns leads to super normal profits. यानी कि ये जो साहूकार हैं या ये जो मनी लैंडर्स हैं, कोई भी हो सकता है, सिर्फ व्यक्ति की बात नहीं है, वो हाई इंटरेस्ट रेट यानी कि ब्याज दर बहुत ही ज़्यादा करके, अ, पैसा लेंड कर रहे हैं जिसके एवज में उन्हें बहुत ही बड़ा एक बहुत लाभकारी प्रॉफिट प्राप्त हो रहा है, एक सुपर नॉर्मल, एक असाधारण सा उनको लाभ प्राप्त हो रहा है। ऑब्वियसली जब आप पैसा लेंड करेंगे किसी को ब्याज दर पे तो ऑब्वियसली आप पैसा कमाएंगे। Money lending hence has always been and will be one of the most lucrative business. तो वो कह रहे हैं कि जो मनी लेंडिंग है, पैसा जो हम ब्याज में देते हैं या पैसा जो हम उधार में देते हैं, वो पैसा हमेशा ज़्यादातर और आगे भी चलकर एक लुक्रेटिव बिजनेस हमें देता है, यानी एक लाभकारी बिजनेस हमें देता है। ऑब्वियसली ये बहुत अच्छा बिजनेस है और बहुत ही लाभ दे देता है हमें। हम अपना पैसा किसी को देते हैं और जब वो हमें वापस करता है तो हमें कुछ ना कुछ उस पर रकम बढ़कर ही मिलती है। तो the modern day formal financial systems that include banks and NBFCs have made a dent to the profession of money lendings by bringing rate downs. अब वो कह रहा है कि अब जो मॉडर्न ज़माने की बात करें, यानी अभी की बात करें, तो ये जो फाइनेंशियल सिस्टम है हमारा, जिसमें हमारे बैंक्स, एन बी एफ सीज़ यानी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज जो हैं, जो बैंक की तरह काम तो करती हैं लेकिन बैंक नहीं होते, उन्होंने एक दाग सा लगा दिया इस प्रोफेशन में। वो मनी लेंडिंग कर रहे हैं लेकिन कैसे उन्होंने रेट डाउन ला के कर रहे हैं, यानी कि जो पहले मान लीजिए साहूकार करते थे जो ये काम, अब वो उनकी जगह ले ली है बैंक वगैरह ने, एन बी एफ सीज़ ने। उन्होंने जो प्रोफेशन है, ये प्रोफेशन था उनका जो लुक्रेटिव बिजनेस का, उस पर कहीं ना कहीं एक दाग लगा दिया है, क्योंकि अभी मॉडर्न टाइम में ये जो रेट्स हैं वो उनके एवज में, जैसे साहूकार होते थे वो बिना किसी के, किसी का मन कर रहा है, कोई नौ के ब्याज में दे रहा है, कोई दस के ब्याज में दे रहा है, कोई ऐसी गवर्निंग बॉडी नहीं थी उनके लिए, तो जिसको ज़रूरत होगी वो लेगा ही। लेकिन अब जो बैंक्स बन गए हैं, जो एन बी एफ सीज़ बन गई हैं, जो इनको लेंड कर रहे हैं पैसा, एक साहूकार का काम कर रहे हैं, मनी लेंडिंग कंपनीज बन गई हैं, वो कहीं ना कहीं ब्याज दर कम करके काम कर रही हैं, तो उनके प्रोफेशन में कहीं ना कहीं एक दाग सा लगा रही हैं या उनको बोल सकते हैं कि उनको नुकसान पहुंचा रही हैं। लेकिन अब अगर आपको कोई कम दाम पे दे रहा हो कोई चीज़ कम ब्याज दर में और एक बहुत ज़्यादा ब्याज दर में, तो ऑब्वियसली हम कम की तरफ जाएंगे, तो उनका बिजनेस कहीं ना कहीं इफेक्ट तो हुआ है। But these institutions also make handsome money on the loans they give out, यानी कि लेकिन ब्याज दर कम करने के बावजूद भी ये जो बैंक्स हैं, ये जो एन बी एफ सीज़ हैं, ये भी एक अच्छा खासा मोटी रकम इनकी हैंडसम मनी बन जा रही है, यानी कि इनका भी खूब लाभ हो जा रहा है पैसा देने के बाद। तो यानी कि हमने देखा यहाँ पर कि मनी लेंडिंग की बात की हुई है। अब वो कहता है which of the following can be inferred from the given information, दी गई सूचना यानी दी गई इस जानकारी के आधार पर आप क्या इन्फ्रेंस निकाल सकते हो। तो अगेन दो ऑप्शन दिए हैं, ज़रूरी नहीं कि हमेशा दो ऑप्शन दे, ज़्यादा भी दे सकता है। फिलहाल इसे देखते हैं। तो पहला कहता है money lenders have belong to the rich segment of society. जो ये मनी लेंडर्स हैं, जो ये साहूकार हैं, ये एक, अ, रिच सेगमेंट जो है समाज का उससे बिलोंग करते हैं, यानी कि एक अमीर हैं। तो बात तो ठीक ठीक लग रही है, लेकिन दूसरा भी पढ़ लेते हैं। Banks and N B F Cs hardly make any profit. ये तो साफ दिख रहा है कि बिल्कुल गलत है। क्यों? कहता है बैंक्स और N B F Cs non banking financial company जो है वो बहुत ही मुश्किल ही है कि वो कोई प्रॉफिट बना पाती हैं। तो भाई ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। बावजूद इसके कि वो रेट डाउन कर रहे थे फिर भी उनको एक हैंडसम मनी मिल रही थी। तो इस पैराग्राफ में कहीं भी ऐसा तो है ही नहीं कि बैंक और एनबीएफसी को किसी तरह का घाटा हो रहा है या वो प्रॉफिट में उनके कोई कमी हो रही है, ठीक है, यानी वो भी एक हैंडसम मनी कमा रही है। तो सेकंड तो आंसर हो नहीं सकता, और अगर बी आंसर हो नहीं सकता तो ऑप्शन के हिसाब से अगर मैं देखूँ तो आइदर ए और बी तो हो नहीं सकता। आइदर तो तब लगता है जब दोनों सही होते, या तो ये या तो ये, लेकिन भाई सेकंड तो हो ही नहीं सकता, तो बी वाला ऑप्शन तो मैंने काट दिया। थर्ड तक ऑप्शन सारे ही कट गए क्योंकि थर्ड में है A, both A and B, तो बी तो है ही नहीं, और सेकंड में है ओनली बी, ये हो नहीं सकता। अब बचे दो ऑप्शन, चौथा और पांचवा, या तो होगा नाइदर ए नॉर बी और या तो होगा ओनली ए। तो जो मनी लेंडर्स हैं वो हाई, आ, वो एक रिच सोसाइटी या रिच सेगमेंट से आते हैं, सोसाइटी के, समाज के एक अमीर वर्ग से आते हैं। क्या ये बात कह सकते हैं? बिल्कुल ये इन्फ्रेंस कह सकते हैं, क्योंकि आपने ऊपर पढ़ा था कि जो ये मनी लेंडर्स हैं ये एक सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमा लेते हैं हम लोगों से, जो मनी लेंडर्स होते हैं पैसा देकर, तो बिल्कुल अगर ये कमा लेते हैं तो ऑब्वियसली रिच तो होंगे ही, ठीक है। तो इससे हम ये इन्फ्रेंस निकाल सकते हैं ओनली ए, यानी कि पहला वाला बिल्कुल सही लग रहा है, और ऐसा लग रहा है इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद कि इससे इन्फ्रेंस निकलेगा option number A, option number, अ, मतलब फाइव, और आंसर होगा ओनली ए। आशा है आपको समझ में आया होगा। ये दोनों क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और ये दोनों क्वेश्चन से आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। हम अपने अगले एपिसोड में बहुत जल्दी मिलने वाले हैं आपको, और आप लोग मेंस के लिए अच्छे से तैयारी करते रहिए। मेंस कभी भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि आप ये सोचें कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया है मेंस का तो वो पता नहीं कभी होगा ही नहीं, होगा। इसलिए आप पहले से ही अच्छे से तैयारी करके रखिएगा। तो हम आपको मिलेंगे अगले एपिसोड में। मैं कंचन कुकरेती, आपकी reasoning फैकल्टी, अगले एपिसोड में आपसे ज़रूर मिलूंगी।